गणपति बाप्पा मोरया। तो कुछ ही दिनों में गणपति बाप्पा का आगमन होने ही वाला है तो हम सब तैयारी में लग चुके हैं। तो बाप्पा का स्पेशल प्रसाद बनाएंगे, वो भी मोदक। ऐसे तो उकली के मोदक बनाया जाता है दोस्तों, तो यहाँ पर हमने बनाया सूजी का मोदक। रिजल्ट देख सकते हो, अंदर से कितना रसीला है और बाहर से बहुत ही सॉफ्ट है।
देती हूँ। एकदम इजीली टूट रहा है, एकदम इजीली।
एक बार इसे बनाया और खाया दोस्तों तो आप सही में खाते ही रह जाओगे।
वाह यम्मी, देख सकते हो है।
जो पहली बार भी बनाएगा वो भी एकदम परफेक्ट बनाएगा। दो प्रकार बताए, चलो फिर बातें कम करते रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पे कढ़ाई लेके कढ़ाई के अंदर हमने एक चम्मच घी डालना है। घी को गर्म कर लेते हैं अच्छी तरह से। घी गर्म हो रहा है दोस्तों। अभी यहाँ पे मैं आपको परफेक्ट प्रमाण बता देती हूँ, जैसे हमारा जो सारन एकदम परफेक्ट बनेगा, एकदम स्वादिष्ट। तो यहाँ पे हमने गीला वाला नारियल लेना है, सूखा वाला नारियल ना ले। मोदक जो बनाते हैं स्टफिंग गीला वाला नारियल ही होता है। तो भर के हमें दो कटोरी ले लेना है। कोई भी घर में जो कटोरी होती है ना, वही कटोरी हमें सेट करना है दोस्तों। तो यहाँ पे मैंने दो कटोरी नारियल लिया है, इसे मैंने हल्का सा मिक्सर में दरदरा पीस लिया है। तो अभी एक मिनट के लिए इसे चला लेते हैं, एक मिनट के लिए घी के अंदर। ये बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको सारन बता रही हूँ, एकदम पारंपरिक तरीके से। अभी कुछ ही दिनों में गणपति बापा का आगमन होने वाला है, तो गणपति बापा को ज़्यादा करके क्या पसंद है तो मोदक। तो यहाँ पर मैं आपको अलग-अलग प्रकार के मोदक बताने वाली हूँ। तो अभी आज का मोदक हमारा अलग होने वाला है। उम्मीद करूँगी तरीका बहुत ही पसंद आया होगा। तो यहाँ पे इसे अच्छी तरह से हमें एक मिनट के लिए चला लेते हैं नारियल में घी के साथ। अब अच्छी तरह से नारियल को हमने एक मिनट के लिए चला लिया। आप देख सकते हो घी के अंदर परफेक्ट। तो हल्का सा ये करने से क्या होता है, नारियल हमारा हल्का सा सॉफ्ट लगता है। अब यहाँ पे लेना है एक कटोरी जितना गुड़। गुड़ यहाँ पे आप कौन सा भी ले सकते हो, खाली प्रमाण परफेक्ट होना चाहिए। जैसे कि दो कटोरी नारियल या एक कटोरी हमें ये लेना है गुड़, एकदम परफेक्ट प्रमाण है। अब इसे भी अच्छी तरह से चला लेंगे। हाँ दोस्तों, गैस की फ्लेम थोड़ी हमें धीमी कर ले, क्योंकि अच्छी तरह से गुड़ पिघल जाए। ये जो हम सारन बना रहे हैं तो धीमी आंच पे ही करना है, फास्ट गैस ना करें, इस बात का ध्यान देना है। अब यहाँ पे देख सकते हो धीरे धीरे करके गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट हो रहा है। अभी थोड़ा बाकी है और इसे अच्छी तरह से मेल्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हो अच्छी तरह से हमने चला लिया, गुड़ ने अच्छी तरह से मेल्ट भी हो चुका है। अब यहाँ पे हमने डालना एक चम्मच जितनी खसखस। खसखस को भून के लेना है दोस्तों, इसे मैंने पहले ही भून लिया है। खसखस थोड़ा ज़्यादा डालें क्योंकि मोदक का जो स्वाद ना स्टफिंग में अच्छा लगता है। आधा चम्मच यहाँ पे डाल देते हैं इलायची पाउडर फ्लेवर के लिए। अब इसे भी एक मिनट के लिए चला लेते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हो अच्छी तरह से हमारा सारन बनकर तैयार हो गया है। जो अच्छी तरह से गुड़ भी अच्छी तरह से कुक हो गया। गुड़ ने जो पानी छूट जाता है ना गुड़ का, वो अच्छी तरह से ड्राई होना चाहिए। देख सकते हो मैं आपको लेके बता देती हूँ। हाँ दोस्तों, यदि आपको घाई गड़बड़ में कभी मोदक बनाना हो तो हमें क्या करना है, पहला स्टेप सारन बना के रखना है। तो ज़्यादा सारन बना के रखना है और फिर क्या है, ठंडा होने के बाद डब्बे में भर के फ्रिज में रख सकते हो। जब भी आपको उकली का मोदक या कुछ बनाना हो तो आप सिर्फ सारन का टेंशन होता नहीं, सिर्फ मोदक बनाने का टेंशन होता है। बहुत ही आसान सा है ये ऐसे स्टेप। तो हमें इस तरीके से हमें हमारे यहाँ पे जो गण गणपति बापा होते हैं और मोदक बनाया जाता है तो सारन हम पहले ही बना लेते हैं दो दिन पहले। फिर ये आठ दिन तक थोड़ा भी ख़राब होता है ना कुछ नहीं, फ्रिज में हम रख देते हैं। सिर्फ मोदक बनाओ और भोग लगाओ।
अब अच्छी तरह से सारन बनकर तैयार हो गया। अभी गैस बंद कर देते हैं और इसे हमें सारन को ठंडा होने को रख देते हैं, तब तक हम आगे की प्रोसेस कर लेते हैं। यहाँ पे पैन ले लेना, गैस ऑन कर लिया। अभी जिस नाप से हम लोग सूजी लेने वाले उसी नाप से हमने दो कटोरी पानी ले लेना है। देख सकते हो, दो कटोरी पानी ले लेते हैं। बहुत ही परफेक्ट प्रमाण है दोस्तों, जो पहली बार भी बनाएगा ना वो भी एकदम परफेक्ट बनाएगा, गारंटी के साथ मैं आपको बता देती हूँ। गैस मैंने ऑन कर लिया है। अभी यहाँ पे थोड़ा सा मैं घी लगा लेती हूँ क्योंकि इसी से खाने में मोदक हमारा सॉफ्ट लगे। अब यहाँ पे ले लेते हैं थोड़ा सा नमक, थोड़ा ही लेना, ज़्यादा ना ले बस। अब पानी को मैं अच्छी तरह से उबाल लेना है, देख सकते हो इसे चला लेती हूँ, उबाल लेती हूँ पानी को। अब यहाँ पे पानी में अच्छी तरह से उबाल आ चुका है, आप देख सकते हो। अभी जैसे ही पानी में उबाल आ जाता है तो गैस की फ्लेम थोड़ी हमें धीमी कर लेनी है। अब यहाँ पे लेना है सूजी। तो ऐसे तो एक्चुअली बनाया जाता है तो चावल के आटे का बनाया जाता है, पर यहाँ पे हम नए प्रकार का बनाएंगे और नए स्वाद के साथ बनाएंगे सूजी का मोदक। एक बार ये मोदक खाओगे ना दोस्तों, खाते ले जाओगे। तो जिस नाप से हमने पानी लिया था दो कटोरी, तो वही नाप से हमने लेना है बारीक वाली सूजी। मोटी वाली सूजी ना ले दोस्तों, बारीक वाली ले। यदि घर में मोटी वाली सूजी हो तो आपने क्या करना है, मिक्सर के जार में इसे पीस लेना है। अब इस गैस पे हमें थोड़ी फास्ट कर लेनी है गैस और इसे अच्छी तरह से हमें चला लेना है, क्योंकि यहाँ पर हमें सूजी की गुठली नहीं होनी चाहिए, इस बात का ध्यान देना है। अच्छी तरह से इसे चला लेते हैं, देख सकते हो, और डो के फॉर्म में इसे बना लेना है। अब यहाँ पे देख सकते हो मैंने दो या तीन मिनट तक इसे चलाया है, अपने आप डो के फॉर्म में आ चुका है बढ़िया सा, वाह, इस तरीके से देख सकते हो, है ना। अब इसे इसे फैला देती हूँ और हमें यहाँ पे क्या करना है, गैस बंद कर देना है और ढक्कन लगा के ऐसे ही छोड़ देते हैं दो मिनट तक। अब यहाँ पे देख सकते हो दो मिनट हो चुका है, अच्छी तरह से हमारा जो सूजी अच्छी तरह से फूल गई है। मैं आपको लेके बता देती हूँ। अब यहाँ पे एक बाउल ले लेती हूँ और बाउल के अंदर हमें सूजी को डाल देना है। एकदम इजीली ये डो बनकर तैयार हो जाता है दोस्तों। अभी थोड़ा गर्म है, हल्का सा ठंडा होने के बाद ही हम इसका डो बना लेते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं हल्का सा ठंडा हो चुका है। अभी यहाँ पे मैंने चमचा ले लिया है अच्छी तरह से। अभी इसे मैं थोड़ा साइड कर लेती हूँ और हल्का सा घी ले लेती हूँ हाथों में, थोड़ा ही लेना है घी इस तरीके से। और इसे अच्छी तरह से हमें मसलेंगे, जब तक मसलेंगे जब तक कि हमारा ये डो ना चिकना ना बन जाए, तो इसे अच्छी तरह से मसल लेते हैं। अब डो को हमने अच्छी तरह से मसल लिया, आप देख सकते हो एकदम बढ़िया सा इसे मैंने पाँच मिनट तक कंटिन्यू मसला है दोस्तों। अच्छी तरह से ये चिकना बन चुका है, आप देख सकते हो। आपको पास से लेके बता देती हूँ, वाह एकदम बढ़िया सा है ना, अच्छी तरह से डो बनकर तैयार हो गया है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, छोटे छोटे पेड़े बना लेते हैं। इस तरीके से डो बनकर तैयार होना चाहिए एकदम बढ़िया सा। अच्छी तरह से हाथों से गोल गोल कर लेती हूँ और छोटे छोटे पेड़े बना लेती हूँ। अब यहाँ पे मैंने लोई बना ली। अभी यहाँ पे मैं आपको कली वाला मोदक बता देती हूँ, वो भी बिना सांचे के। यहाँ पे मैं आपको दो प्रकार का बताऊँगी। यहाँ पे आटा वगैरह, तेल वगैरह यानी घी वगैरह कुछ भी लगाना नहीं। इस तरीके से मैं पूरी के जैसे इसे पतला पतला हाथों से इसे करते जाना, आप देख सकते हो इस तरीके से। बहुत ही आसान सा है दोस्तों, बहुत जनों को पारी नहीं आती, ये भी अच्छा है। और दूसरा तरीका भी मैं आपको बता देती हूँ, एक सांचे का और एक बिना सांचे का। जितना पतला करोगे ना ये यदि आपको ऐसे नहीं जमा तो आप इसे बेलन से बेल भी सकते हो दोस्तों, सिर्फ आटा ना लगाए सूखा, इस बात का ध्यान देना है। तो यहाँ पे एकदम हाथों से मैंने पूरी के जैसे सेप कर दिया। अभी ये थोड़ा मोटा है और इसे पतला कर लेती हूँ क्योंकि हमारी जो पारी अच्छी आएगी, पारी बोले तो कलिया। तो यहाँ पे देख सकते हो इसे मैंने अच्छी तरह से कर लिया है, एकदम थोड़ा भी हाथों में चिपचिपा नहीं, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है ना। एकदम इसका जो स्वाद ना दोस्तों सूजी का मोदक का बहुत ही अच्छा लगता है। कभी कभार हम लोग चावल का आटे का मोदक बनाते तो चावल का आटा बराबर कभी कभार आता नहीं है, तो सूजी एकदम परफेक्ट है। उम्मीद करूँगी कि आपको ये हमारा तरीका सही में अच्छा लगा लगेगा। तो यहाँ पे इस तरीके से मैंने पतली वाली पूरी की जैसे इसे मैंने कर लिया है। देख सकते हैं जितना पतला करोगे ना उतना सारन अच्छा भर के तैयार होगा और मोदक खाने में स्वादिष्ट लगेगा। तो यहाँ पे थोड़ा मोटा लग रहा था इसलिए यहाँ पे मैंने इसे किनारे किनारे में दबा लिया है अच्छी तरह से, देख सकते हो है ना। अभी यहाँ पे मैं पारी बता देती हूँ कलिया। अभी यहाँ पे ये वाला उंगली और ये दोनों उंगली पीछे रखना और एक बड़ी वाली उंगली आगे रखनी है और इस तरीके से इसे मैं चुटकी हुई लेनी है। देख सकते हो मैं आपको लेके बता देती हूँ। अच्छी तरह से नीचे तक लेना है, नीचे तक, तभी अच्छी तरह से कलियाँ आती है। एक दो बार आएगा फिर तीसरी बार तो अच्छा आएगा ही। इसके लिए आपको प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी क्योंकि कई लोगों को ज़्यादा करके कलिया की मोदक आता ही नहीं है। देख सकते हैं एक जैसे है, थोड़ा मैंने यहाँ पे हल्का सा गैप रखा है दिखाने के लिए। वाव, है ना, कितना सुंदर हमारा ये मोदक बनकर तैयार हो रहा है। इस तरीके से कलिया नीचे तक मैं कर रही हूँ। हल्के हल्के हमें ये करना है। जितना आप कली बनाना चाहते हो खाली पूरी बड़ी लेनी चाहिए बस। अच्छी तरह से देख लेना है। आप देख सकते हो, मैं आपको लेके बता देती हूँ एकदम एकदम अच्छी तरह से। अभी जहाँ पे मैंने सारन लिया था वो अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है। अभी इसे थोड़ा मैं साइड कर लेती हूँ और सारन ले लेती हूँ। सारन थोड़ा भर के डाले, कम ना पड़े, इस तरीके से, है ना। एकदम अच्छी तरह से मैंने सारन भर लिया है। अभी इसको हथेली से इस तरीके से गोल गोल करेंगे। कलिया को सिर्फ एक साइड में हमें कर लेना है, इसके एक साइड में देख सकते हो इस तरीके से एकदम अच्छी तरह से बनकर तैयार हो जाता है दोस्तों। ज़्यादा समय लगता नहीं, कुछ भी नहीं, और ये खाने में एक नंबर है। हल्के हल्के हाथों से इसे गोल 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 करते जाएंगे, हल्के हल्के हाथों से। देख सकते हो कलिया हल्के हल्के हाथों से मैंने इसे कर लिया है। वाह, एकदम देख सकते हो कितनी बढ़िया सी कलियाँ आ चुकी है ना। हमारा कितना सुरेख मोदक बनकर तैयार हो गया है। इसकी जो कलियाँ आप देख सकते हो एकदम वाव, यम्मी यम्मी यम्मी, है ना। तो इस तरीके से मोदक बनाए। अभी एक सांचे वाला मोदक बता देती हूँ कैसे बनाया जाता है। अब यहाँ पे मैंने सांचा लिया है, अभी इसकी दो लुइयाँ मैं कर लेती हूँ क्योंकि बहुत बड़ी लुई, एक लुई को रख देती हूँ साइड में। इसको इस तरीके से कर लेते हैं और यहाँ पे इसे प्रेस कर लेना है। इसे करके देख सकते हो इस तरीके से बंद करना है और अच्छी तरह से इसे दबा लेंगे, ये अच्छी तरह से प्रेस हो ही जाता है। अच्छी तरह से देन लगाना। और हाँ, को सांचों को यहाँ पे ऑयल वगैरह घी वगैरह नहीं लगाना, इस बात का आपने ध्यान देना है दोस्तों। अच्छी तरह से टाइट पकड़े, जो भी एक्स्ट्रा डो होगा वो निकल जाएगा। और अच्छी तरह से इसे ये करना है, हमें प्रेस करना है, शेप अच्छा आना चाहिए बस, है ना। अब यहाँ पे मैं सारन ले लेती हूँ और सारन इसके अंदर हमें भर लेना, ये छोटा वाला मोदक है ना इसलिए। तो यहाँ पे इसे मैं भर लेना है दबा दबा के, और जो भी एक्स्ट्रा डो है वो निकाल लेना है, देख सकते हो। और थोड़ा मैं आटा ले लेती हूँ, इसके ऊपर हमें इसे प्रेस कर लेते हैं। एकदम बढ़िया सा हमारा ये सुरेख मोदक तैयार हो जाता है। और तरीका आपको ये दोनों में से कौन सा अच्छा लगा मुझे बताना है दोस्तों। अभी यहाँ पे मैंने कर लिया है और जो भी एक्स्ट्रा है डो ये भी निकाल लेते हैं। अभी यहाँ पे मैं खोल के बता देती हूँ मोदक। वाह, अभी एकदम इजीली निकल जाता है, एकदम इजीली, देख सकते हो, है ना। परफेक्ट सूजी का मोदक हमारा बनकर तैयार हो चुका है। अब यहाँ पे स्टीमर की थाली ले लेते हैं, इसमें थोड़ा सा मैं घी लगा लेती हूँ। जब इसमें मोदक हम डालेंगे तो ये चिपके ना। आप देख सकते हो इस तरीके से मैंने घी से ग्रीस कर लिया है। और यहाँ पे मैंने मोदक बना के रखे, तो एक एक मोदक यहाँ पे मैं इसमें रख देती हूँ। तो इस तरीके से हमने रख लिया। अभी यहाँ पे हम क्या करेंगे, गार्निश करेंगे वो भी केसर से। थाली पे मोदक रख लिया। अभी एक एक यहाँ पे हमने केसर के धागे लगा लेना है। देख सकते हो थोड़ा थोड़ा ही लगा है इस तरीके से। जब ये स्टीम हम लोग करेंगे ना तो इसका जो येलोइश बना बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पे सारे धागे हमें लगा लेते हैं। और एक जगह हमने पानी गर्म भी कर लिया है। जैसे ही पानी गर्म हो गया तो हम लोग थाली रख देंगे। पानी में उबाल आ गया, अभी यहाँ पे थाली रख देती हूँ स्टीमर की। आप देख सकते हो इस तरीके से। अब इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं स्टीम होने के लिए। 10 मिनट हो चुका है, हमारे जो मोदक कितने सुरेख हो गए आप देख सकते हो। वाह, मैंने गैस बंद कर देना अभी। अभी हल्का सा ठंडा होने के बाद ही निकालना। अभी आप देखो जैसे मैंने केसर रखा तो येलो येलो दिख रहा है ना, एकदम बढ़िया सा यम्मी यम्मी। अब हल्का ठंडा होने के बाद एक पल प्लेट में हम सर्विसिंग प्लेट में सर्व कर लेते हैं। तो बनकर तैयार हो गए हमारे बापा के स्पेशल मोदक, वो भी सूजी के। रिजल्ट आपके सामने। मैं भी एक मोदक लेके बता देती हूँ, आप देख सकते हो कितना बढ़िया कलीदार है। वाव, यम्मी यम्मी यम्मी, देखते मुंह में पानी आ गया ना। बिना चावल के आटे से बनाया और बिना सांचे से मैंने बनाया है। तो यहाँ पर मैंने आपको दो प्रकार के बताए दोस्तों, एकदम सॉफ्ट और मुलायम है, मुंह में जाते ही घुल जाएगा। अभी तोड़ के बता देती हूँ, एकदम इजीली टूट रहा है, एकदम इजीली। वाह यम्मी, देख सकते हो है ना, कितना बढ़िया हमारा ये मोदक बनकर तैयार हो गया है। उम्मीद करूँगी कि तरीका आपको ये बहुत ही पसंद आया होगा।